नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। दोस्तों, शेयर मार्केट के अंदर जो है वॉलेटिलिटी बनी हुई है, चाहे सेंसेक्स ले लीजिए, निफ्टी ले लीजिए, पिछले एक साल के दौरान अच्छा खासा वॉलेटाइल ये मार्केट रहा है। यहाँ पे देख लीजिए, डाउनफॉल देखने के लिए मिला, लेकिन रिकवरी भी मार्केट में हुई। फिर से मार्केट गिरा फरवरी मार्च के समय, फिर रिकवरी देखने के लिए मिली। अगेन मार्केट जो है जून जुलाई में गिरा था, अगेन एक रिकवरी यहाँ पे देखने के लिए मिली है। तो शेयर मार्केट का ये अप डाउन अप डाउन करना, मुझे तो इसकी क्या लगता है, इसकी हार्ट बीट की तरह लगता है। जैसे किसी इंसान की हार्ट बीट ऊपर नीचे ऊपर नीचे करती है, वैसी ही पूरे शेयर मार्केट की जान है सेंसेक्स और निफ्टी, जो कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहते हैं, तभी ये चलता रहता है। ये जो है वॉलेटिलिटी कितनी भी बनी हो, हम लोगों को फोकस करना है अच्छे शेयर्स बाय करने पे। आज की इस वीडियो में आप लोगों को तीन स्टॉक्स के बारे में जो है इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। TCS जो कि कल बहुत बड़ा दिन है इस कंपनी के लिए, साथ में एक शेयर जिसमें कि आखिरी मौका आप लोगों के पास 17 अक्टूबर को है, वन इस टू फाइव का स्प्लिट मिलेगा, यानी कि एक शेयर के बदले आप लोगों को पाँच शेयर मिलेंगे। और RELIANCE POWER के शेयर होल्डर के लिए बहुत बड़ी खबर आप लोगों को बताने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ ज़रूर कहेंगे, अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर लीजिए और बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। सबसे पहले बात कर लेते हो दोस्तों TCS के बारे में, यानी कि Tata Consultancy Services Limited. India में अगर बात की जाए in terms of market capitalisation, तो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री यानी कि IT industry में ये पहले नंबर पे कंपनी आती है। सबसे बड़ी कंपनी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में आज की डेट में TCS है। दूसरे नंबर पे इन्फोसिस आती हैं, उसके बाद अदर कंपनीज़ हैं जैसे कि विप्रो है, HCL टेक है या अदर कंपनीज़ हैं। कंपनी का जो शेयर प्राइस है अभी तीन हज़ार अड़सठ रुपये के करीब ये ट्रेड कर रहा था। जनरली जो ये शेयर था सैंतीस सौ रुपये से लेके चार हज़ार रुपये के बीच ट्रेड कर रहा था, लेकिन दो रीज़न की वजह से पूरा का पूरा जो IT index है वो नीचे गिरा हुआ है। पहला रीज़न जो यूएसए में रिसेशन का फियर बना हुआ है उसकी वजह से, और जो इन्फ्लेशन बढ़ती चली जा रही है उसकी वजह से ये जो है शेयर नीचे गिर रहे हैं, पूरा का पूरा IT stocks. लेकिन क्या लॉन्ग टर्म में जब शेयर ये गिरा है तो रिकवरी नहीं दिखाई है, ऐसा हो सकता है क्या? मुझे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है। जितनी भी बार ये शेयर गिरा है, चाहे जितनी भी बार गिरा हो, उतने से ज़्यादा इसने रिकवरी करके दिखाई है। अब अगेन यहाँ पे एक मौका बन रहा है जो लॉन्ग टर्म के शेयर होल्डर हैं, जो बिगनर हैं शेयर मार्केट के अंदर, उनको यहाँ से सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा।
और इस तरह के शेयर को वो अगर सस्ते दाम में ख़रीदते हैं तो इसको एक टर्म शेयर मार्केट में कहा जाता है वैल्यू इन्वेस्टिंग। जी हाँ दोस्तों, वैल्यू इन्वेस्टिंग। लो प्राइस, लो जो है बाई कीजिए और हाई जब हो वहाँ पे सेल कर दीजिए। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज कल का दिन यहाँ पे बहुत खास होने वाला है क्योंकि कल कंपनी के जो हैं रिज़ल्ट आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, कंपनी के रिज़ल्ट आने वाले हैं। रिज़ल्ट के साथ साथ कंपनी डिविडेंड डिक्लेरेशन कर सकती है। कंपनी इससे पहले भी 2022 में ही तीन बार डिविडेंड कंपनी डिक्लेयर कर चुकी है, अपने शेयर होल्डर को मालामाल बना चुकी है। IT stocks में अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो है TCS के बाद जो है विप्रो के रिज़ल्ट आएंगे 12 अक्टूबर को, इन्फोसिस के आएंगे 13 अक्टूबर को। तो इस तरह से IT industry एक गाइडेंस देती है पूरी के पूरे मार्केट के कि किस तरह के रिजल्ट्स यहाँ पे आ सकते हैं। अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कैसे रिज़ल्ट रह सकते हैं, बिजनेस स्टैंडर्ड ने एक डेटा यहाँ पे कलेक्ट किया, इसका क्रेडिट भी बिजनेस स्टैंडर्ड को ही जाता है। IT giant का जो यहाँ पे ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि लगभग इनको दस हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए का जो है नेट प्रॉफिट हो सकता है इस क्वार्टर में एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और टॉप लाइन यानी कि इनका जो रेवेन्यू है तिरपन हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ रुपए का रह सकता है, यानी कि यहाँ पे अच्छा खासा जो है रोबोस्ट रेवेन्यू देखने के लिए मिल सकता है। शेयर मार्केट के अंदर अगर ये एस्टिमेट्स को टच कर जाता है कल, तो यहाँ पे शेयर के अंदर आप लोगों को ज़बरदस्त खरीदारी देखने के लिए मिल सकती है और नई उड़ान ये भर सकता है। लेकिन अगर एस्टिमेट्स टच नहीं करता है तो डाउनफॉल भी आप लोगों को देखने के लिए मिल सकता है, जो कि मैं खुद कहूँगा अगेन एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगा हम सब के लिए अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं तो। दूसरी company RELIANCE POWER limited. RELIANCE POWER दोस्तों, इस कंपनी ने जो है शेयर होल्डर के पैसों को डुबोया है एक तरह से मैं कह सकता हूँ, क्योंकि बहुत हाई से ये शेयर अपने ज़मीन को यहाँ पे टच करने लग गया है। लेकिन प्रीवियस दो ट्रेडिंग सेशन में लगभग 10% के रिटर्न्स इस कंपनी ने बना के दिए हैं। ऐसा क्या खास हो गया है RELIANCE POWER के अंदर जो कि एकाएक लोग इसके शेयर्स को बाय करने लग गए हैं। दोस्तों, शेयर मार्केट में चाहे आप हों, हम हों, चाहे कोई भी हो, सभी को पैसा बनाना है और इस तरह की अपॉर्चुनिटी सभी ढूंढते रहते हैं कि उनका पैसा मल्टीफोल्ड हो जाए। तो एक न्यूज़ में आप लोगों को बताने वाला हूं जहां पे कि RELIANCE POWER के शेयर्स जो हैं बाय किए जा रहे हैं। उससे पहले एक चीज़ कहूँगा, डिस्क्रिप्शन में Zerodha, Upstox and Angel One, इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। RELIANCE POWER ने दोस्तों लॉन्ग टर्म में जो कि अभी एक पैनी शेयर बना हुआ है, कभी ये तीन सौ रुपये के करीब ट्रेड करता था, लेकिन माइनस नाइन्टी टू परसेंटेज से भी ज़्यादा के इसने नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं, यानी कि कंगाल बना दिया है अपने शेयर होल्डर को। लेकिन इस कंपनी के अंदर हाल ही में ब्लैक रॉक कोर ईटीएफ ने, I share MSCI India small cap ETF ने और आई शेयर कोर जो MSCI emerging markets ETF है, इन तीनों ने बाइंग की है, स्टेक बाई किया है एक बल्क डील से। अडैग शेयर है ये, अडैग शेयर क्यों कहा जाता है आप लोगों को बता दूँ, अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की ये कंपनी है, इसलिए इसको अडैग शेयर भी कहा जाता है कई बार। अगर मैं टोटल बताऊं कि ब्लॉक डील में किसने कितने जो हैं शेयर्स यहाँ पे बाई किए हैं, तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, I share M S C I India small cap ने यहाँ पे ख़रीदे हैं 11 लाख से भी ज़्यादा शेयर। बहुत शेयर्स जो हैं यहाँ पे, अ, बाई किए हैं इन तीनों ने मिलके। जी हाँ दोस्तों, तीनों ने मिलके बाई किए हैं। लगभग ये जो है 2 करोड़ रुपए के यहाँ पे ये शेयर बाय किए गए हैं। अब सोच लीजिए एक 17 रुपए के पैनी शेयर में इतना ज़्यादा Investment अगर किया जा रहा है तो कुछ तो खास यहाँ पे होने वाला है, या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है जो कि क्या करती है ये RELIANCE POWER कंपनी, ये कंस्ट्रक्ट करती है, डेवलप करती है, ऑपरेट करती है पावर प्रोजेक्ट्स को, चाहे इंडिया में हो चाहे इंटरनेशनली हो, दोनों जगह ये कंपनी जो है काम कर रही है पावर जनरेशन में, उनके ऑपरेशन में, उनके मेंटेनेंस में और डेवलपमेंट में पावर प्रोजेक्ट के। तो हो सकता है कि आगे आने वाले समय में ये जो कंपनी है अच्छा काम करे और इसीलिए यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटी देख के पैसा ये फंड लगा रहे हों, क्योंकि हाल ही में एफआईआई ने भी इस शेयर के अंदर जो है शेयर होल्डिंग इंक्रीज़ की है। तो पैनी शेयर के अंदर जो है एक मौका है पैसा बनाने का, लेकिन रिस्क भी बना रहेगा, ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। तीसरी जो कंपनी दोस्तों, ये एक Multibagger शेयर है। इस Multibagger शेयर का अगर मैं बताऊं तो कंपनी की फेस वैल्यू 10 रुपए की है, जिसको कि ये कन्वर्ट करने वाले हैं 2 रुपए की, अ, फेस वैल्यू में, यानी कि एक शेयर के बदले जो है कंपनी 5 शेयर देने वाली है अपने शेयर होल्डर को। और किसी के पास अगर 100 शेयर हैं तो वो 100 शेयर 500 शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे सब डिवाइड होके। तो यहाँ पे इसके लिए रिकॉर्ड डेट रखी गई है 19 अक्टूबर। तो 18 अक्टूबर को दिन क्या होगा यहाँ पे, एक्स डेट। 17 अक्टूबर या उससे पहले आप लोगों को शेयर को बाय कर लेना है, तभी जाके आप लोगों के पास जो है एलिजिबल आप लोग हो पाएंगे इसके स्प्लिट के लिए। कंपनी का नाम आप लोगों को बताना चाहूँगा एच एल ई ग्लासकोट लिमिटेड है। एक Multibagger शेयर है जिसका कि आर ओ सी छब्बीस प्रतिशत, रिटर्न ऑन इक्विटी 28 परसेंटेज का और मार्केट कैपिटलाइजेशन 4,700 करोड़ रुपए का है। कंपनी के अंदर जो है प्रमोटर होल्डिंग 70 परसेंटेज की, डेट नामात्र का है और रिजर्व्स 255 करोड़ रुपए के हैं। Net annual profit 61 crore rupees का और सेल्स ग्रोथ 15 परसेंटेज से ज़्यादा की। एच एल ई ग्लासकोट जो कि glass line equipment and filters dryers equipment की मैन्युफैक्चरिंग करता है वेरियस इंडस्ट्रीज़ के लिए।
अब ये ग्लास लाइंड इक्विपमेंट होते क्या हैं, जैसे आप लोगों ने देखा होगा केमिकल्स को रखने के लिए और टेस्टिंग करने के लिए बहुत सारे प्रोडक्ट की ज़रूरत होती है, चाहे फार्मास्यूटिकल कंपनी हो, केमिकल कंपनी हो, वहाँ पे भी उनके लिए ये प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग करता है H L E Glascoat limited. Company का जो सेल्स है बहुत ही रोबोस्ट रहा है, 508 करोड़ रुपए, 89 करोड़ रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट 62 करोड़ रुपीस का। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे जो है 70 परसेंटेज प्रमोटर के पास, F I I four percentage, twenty four percentage public के पास है। एच एल ई ग्लासकोट पिछले एक साल के दौरान negative forty nine percentage, almost minus fifty percentage या हाफ रेट पे मिल रहा है अपने ऑल टाइम हाई से। मैक्सिमम टाइम में इस कंपनी ने सैंतीस हज़ार सात सौ उनबे प्रतिशत के रिटर्न्स भी बना के दिए हैं, यानी कि 377 टाइम्स कर दिया है शेयर होल्डर के पैसों को। और अब एक शेयर के बदले पाँच शेयर यानी कि लॉटरी लगा चुका है अपनी शेयर होल्डर की। साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ ज़रूर कहूँगा, डिस्क्रिप्शन में UPSTOX, Zerodha, Angel One, इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के तीनों इंडिया के जो हैं टॉप ब्रोकर हैं। इन तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए और इन्जॉय कीजिए इन तीनों की सर्विसेज। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।